कि अच्छो वेलकम टू आरे स्टेटी चैनल ब्लूपरिंट डिजिटल मैं सचिन शर्मा आपका फिजिक्स टीचर तो इंदर धनुष इंदर धनुष होता क्या है तो थोड़ा साम समझते इंदर धनुष के बारे में आपने देखा होगा जब अकाश में एक जगे वडशा हो विपřीतौर जो है प्रकाश निकल रहा है तो ऐसी इस्थति में इंदर धनुष की समभावना हो जाती है तो वह कैसे होता है तो वह इस परकार से होता है यदे आप इस प्रकार से कोई स्थती आकाश में है किसी समय पे यह तरफ सूर्य और उसके विपरीत भाग में धर्श इंद्र धनुष बनता हुआ दिखाई दे सकता है तो इंद्र धनुष होता क्या है तो थोड़ा सूस को समझते हैं यदि मैं कुछ सरकल बना लेता हूं ठीक है कुछ सरकल मैंने बना लिए जो कि जिनका केंदर एक ही है यही केंदर है इसका जैसे कि मैं ओ कहते हूं इस केंदर के कई गोले वरत वरत मैं बना देता हूँ तो इस प्रकार से इस तरह से जो वरत बन जाते है इन वरतों का सबका केंदर सी है यानि कि सारे वरत इसी केंदर पर बने हुए है तो इसे कहते है क्या कहते है संकेंदरी वरत संकेंदरी वरत यह संकेंदे भी बढ़ाते हैं तो कितने वरत बने हुए इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच है और एक और बना देते हैं तो साथ हो जाएंगे तो इस प्रगार से साथ वरत हो जाते हैं यदि इन साथ वरतों का मैं कुछ हिस्सा काड़ दूँ जैसे कि मैं यह हिस्सा नीचे का हटा देता हूँ तो इस प्रकार जो यह नीचे का हिस्सा हटा देने के बाद यह आपको क्या दिखाए दे रहें यह साथ चाप दिखाए दे रहें आपको क्या दिखाए दे रहें साथ चाप जिनका केंदर कहा है यहां कहीं केंदर है ठीक है तो साथ संकेंदरी है वरत चापे यह क्या बन गई संकेंदरी वरत चापे यह साथ संकेंदरी वरत चापे बन गई और यह क्या होती है ये रंगों की चापे दिखाई देती है जैसे कि हम कहते हैं यहां बैंगनी रंग दिखाई देता है यहां इंडिगो विब गे और हमने आपको बताया था विब गे और करके यह हमें दिखाई देती है यह बाहर के और क्या होता है बाहर के और लाल रंग के बीच में बाकी सारे रंग होते हैं तो इस प्रकार से जब आपको आकाश में इस तरह से कोई चापे दिखाई देती हैं तो इसे हम कहते हैं इंदर धनुश क्या कहते हैं इंदर धनुश यही इंदर धनुश है जो कि आकाश में जब दी कभी वर्षा होती है तो आप देखने का प्रियास कीजिए किसी भी दिशाम में आपको यह दिखाई दे सकता है तो जहां वर्षा हो यह लगबग वहीं बनता है तो आपके माता पिता ने या पेरेंट्स पगर ने घर में किसी ने देखा हो तो आप उनसे इसकी चर्चा भी कर सकते हैं तो जब यह कलर प्राथमिक और धुठ्यक्र दो परकार का हमें इं Wars दिखाई दे सकता है यह मुथ अनकी स्थितिया जान लें kolad कि उस प्रकार कसे नो किस तरह से दिखाई देंगे तो हम यह पता लगा सकते हैं कि प्राथमिक द दुधर कॉन सा है और धुठ्यक इंदर्ध्यकिश इसा से किसी दिशा से सुक्षम गोली बूंद यह सुक्षम गोली बूंद नहीं किझ की रोदु की बूंद है दो जब वर्षा को होती है तो वर्षा के कारण गॉज़ होता है उसमें जगे जगे वर्षा की बूंदे चोट चोटी बूंदे जो होती है जो हमारी आकाश में वाई बंडल के अंदर होती है तो जब सूर्य का प्रकाश उन बूंदों पर पड़ता है तो वहां पर अपवर्तन होता है वन विक्षेपन होता है और साथ हमें पूर्ण किरन यहां से आती है और इस प्रश्ट पर टकरा के अपवर्तित हो जाती है अंदर की ओर चली जाती है तो सुरे की करन आ रही है तो वह दो प्रकार से अपवर्तित होती है एक जैसे यह आपवर्तित हमने दिखाई दी है और दूसरी इस प्रकार से अपवर्तित होती है और य यहां पर यह बाहर बी निकल के जा सकती हैं। परनतु कुछ केर्ने जो सुरे के परकाश की कर्ने इस पर पड़ेंगी, कुछ केर्ने बाहर निकल के चले जाएंगी। परंतु कुछ केड़ने जो होती है वो पूनांत्रिक प्रावर्तित हो जाती है वापस अंदर की ओर पूनांत्रिक प्रावर्तन हमने पढ़ा है ता क्या पढ़ा है कि यदि आपतन कोण जो आपतन कोण कहां बनेगा यहां पर बनेगा जहां यहां पर जब किरण यहां इस प् 48 डिगरी जो इस इस्तरी में करांति कौन के आएगा 48 डिगरी आएगा यदि आपतन कौन करांति कौन से बड़ा हो जाता है तो ये प्रश्ट से टकरा कर वापस लोड जाती है कहां लोड जाती है वापस लोड जाती है और इस प्रकार दो केर्णे दिखाई गई है कि वो इस यहां टकराती हैं और यह वापस इस प्रकार से लोड जाती है तो यह बाहर जाके कैसी दिखाई देगी बैंगनी दिखाई देगी और यह बाहर जाके कैसी दिखाई देगी बून से वापस लोडने के पच्छाती लाल दिखाई देगी और लाल और बैंगनी किर्णों के हैंगा मिलता है 물ाइब का सद्धी में सुरे की किरण के साथ में कौन देखिए तो यह में 12 अच्छ डि dest면 लाल किरण का इस सूरे की किरण के साथ में कौन देखें तो यह हमें ब्यालेज डिग्री मिलता है और जो यह बैंगनी किरण है बैंगनी किरण का कौन कितना मिलता चालेज डिग्री मिलता है सुर्य के प्रकाश की स्तती में सुर्य के प्रकाश के सापेक्ष हम इसका कोण एदि नापने का प्रियास करें अपने यंत्रोंथारा जो स्थिंट यंद्र बगर में बंचुके हैं साइन्टिफिक जो इंस्ट्रूमेंट से उनसे कर huge प्रयास करें तो यह हमें 42 दिग्री लाल किरनी के लिए मिलता है और जो बैंगनी प्रकाश कोन हो सकता है तो इस प्रकार आपको समझ मागेगी सुरका प्रकाश आता है पहले आपवर्तित होता है यहां से पुर्ण मुनांतर प्रावर्तित होकर बहार निकल जाता है और प्रात्मिध्य इंद्र धनुष का विक जाता है धार सीना को सूरे दिखा दिया तो लिए नेकोगत explodes है यहां पर कोई प्रेक्षक है हमने आख लगा हुई यह तो यहां कोई प्रेक्षक है इस प्रकार सब्सक्राइब करन्हें दिखाई देती है आख को यहां पर प्रेक्षड के आँख में गिरती है पडती है इसे प्रकाण सूरसे से दूसरी इंञाती है दूसरे वाली बूंद उपर गिरती है दूसरे वाली बूंद से टगरा कर आंतिक पूर्ण आंतिक प्रावर्तित हो जाती है क्योंकि यहां पर इसका आपतन कोण करांतिक कोण से बड़ा हो जाता है 48 डिगरी से और यह आकर आख पर गिरती है और यदी ये कोण देखते हैं, तो बैंगनी रंग के लिए कोण 26 के साथ हमें ये 40 डिगरी का बनता है और लाल रंग के साथ हमें, ये 42 डिगरी का बनता है. और ऐसे प्रिकार एक rainbow हमें प्रिक्षक को दिखाई देता है. ठीक है तो इन दोनों कोणों के बीच में पांच कोणों और दिखाई देते हैं और वो सब मिलकर एक संयुक तुरूप से इंदर धनुष बनाते हैं तो इसे कहते हैं प्राथमिक इंदर धनुष का बनना प्राथमिक इंदर धनुष इस प्रकार से बनता है यह बहुत ही मनोरम द्रश्य होता है मैंने भी कई बार देखा है इसको तो आपने शायद इसको जो है कुछ बच्चों ने कुछ इस्टूडेंट्स वगरा ने देख लिया होगा इसको और कुछ ने हो सकता है कि अभी तक इसका जो है द्रश्य ना देखा हो तो जब भी बारिश पढ़ती है और दूप साथ साथ निकलती है बारिश भी पट रही है तो उस दोरान आप चारो दिशाओं में अपनी छट पर खड़े होका देखे तो आपको ये द्रश्य दिखाई देने की संभावना बन जाती तो बच्चों अब दित्यक इंद्र धनुष देखते हैं कैसे बनता है प्रा हुंत कंदर गंदर तो यह हमारा प्राथमी के एंद grant बना हुआ है तो इस प्रकारशिव दनुष के अंदर प्राथमी के अंदर बोले फिर वाखन की इन दोलों की पहचान है कि इसे में क्या होगा कि बैंङनी रंग फाहर की अर होगा तियाक पनता है तर्शा की बूंदे रह जाती हैं उन पर ही पढ़ती है परंतु यहाँ पर आंत्रिक प्रावरतन गे वर एक बार होता है यानि कि एक बार इमें ही परावर्तित होकर यह बाहर निकल जाती है जब कि यहां पर आंत्रिक परावर्तन जो है वो दो बार होता है पहला यहां पर इस प्रकार टकराती है इस प्रश्ट पर आंत्रिक प्रश्ट यह वला अंदर का तो आंत्रिक प्रश्ट पर टकराती है तो यह प्रेक्षक की आँख पर क्या कोड मनाती है तरेपन डिगरी का कोड मनाती है और इस प्रकार बैंगनी रंग बाहर की ओर हमें इसमें दिखाई देता है यानि बैंगनी रंग की चाप कहां दिखाई देगी बाहर की ओर और लाल रंग की चाप कहां दिखाई देगी अंदर मनुस्य को बनाती है यहाँ पर यहां पर यह को बन रहेता है उसमें लाल रंघर अंदर के दाक है और वॉयलेट रंग बाहर की और नहीं कि लाल रंग अंदर और बैंगनी रंग बाहर की और बनता है इस प्रकार ये दृत्तिक इंदर दनूश बन जाता है आगे आपको समझ में तो इनको आप पहचान सकते हो जब आपको दिखाई दे और इस तरह से दिखाई दे क्योंकि आ आपकोंड तो नहीं मेजर कर पाओगे अपने आग से परन्तु ये आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से ये बनता है तो ये बहुत ही सुंदर द्रश्य होता है देखना तो जब भी आप कभी बारिश हो रही हो और दूप निकल रही हो तो आप इस द्रश्य को की जब आपको प्राथमंगी पाओगे दिखाई देगा तो उसकी तीवर्ता जाद होती है यानि के यह रंग आपको ज्वाले रंग एपको ये वंटेक earn as I, Q तो इसकी तीवरता गढ़ जाती है जबकि प्राथमिक इनकी तीवरता से जादा होती है तो बच्चों इंद्र धनुष आपको समझ में आगा होगा इंद्र धनुष किस प्रकार से बनता है तो इसके लिए जो है आपको एक और वीडियो को फिर रिवाइंड करके आप देख सकते हैं तो इंद्र धनुष का आज का लेक्चर हमारा इतना ही है तो इसके बाद हम नेक्स लेक्चर में प्रकाश का प्रकिर्णन देखते हैं तो हम नेक्स लक्षर में मिलते हैं यदि आपको एक वीडियो अच्छा लगा हो, remember, how early rainbows और की बनता है इस की प्रकार से बनता है झाल झाल